हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Redmi A4 5G phone में आप लोग अलार्म कैसे लगा सकते हो। अगर आपके पास एक Redmi A4 5G phone है और इस फ़ोन में जो है आपको अलार्म लगाना है, अगर आपको जो सुबह का अलार्म लगाना है या किसी भी टाइम का अलार्म आप लोग लगाना चाहते हो टाइमर वगैरह सेट करके, या अगर आपने कुछ रूटीन वगैरह बना लिया है उस रूटीन के हिसाब से आपको अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग अलार्म को लगाना है, तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में अलार्म को सेट कर सकते हो गाइस, आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अलार्म को लगाने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के ऐप लिस्ट को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऐप देखने को मिलेगा गाइस क्लॉक का, तो आपको इस क्लॉक के एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करते ऊपर बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, तो आपको यहाँ पर जो पहला वाला ऑप्शन आता है गाइस ये मिलेगा अलार्म का ऑप्शन, इस पर आना है। आने के बाद यहाँ पर जो है प्लस का ऑप्शन इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही सबसे पहले तो टाइमर सेट कर लीजिए कि किस टाइम का अलार्म आप लोग लगाना चाहते हो। टाइमर सेट करने के बाद रिंगटोन को चेंज कर सकते हो यहाँ पर से, और अगर इस अलार्म को रिपीट करना है तो रिपीट पे क्लिक करके देख सकते हैं, डेली करना है या मंडे टू फ्राइडे, या कस्टम पे क्लिक करके आप लोग डे को चूज़ भी कर सकते हो। उसके बाद ओके पे क्लिक करना है तो सिर्फ इन्हीं डेट पे अलार्म बजेगा। वाइब्रेट को ऑन ऑफ कर सकते हो और लेवल लगा सकते हो। ये सब करने के बाद ऊपर जो राइट वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही इस टाइम में अलार्म सेट हो जाएगा। और सेम इसी तरीके से आप लोग इस प्लस पे क्लिक करके और भी अलग-अलग टाइमर पे जो है आप लोग बहुत सारे अलार्म को जो इस तरीके से लगा सकते हो, ढेर सारे अलार्म को आप लोग लगा पाएंगे। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Redmi A4 5G phone में आप लोग अलार्म को सेट कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।